विज़पूर चलाए जा रहे ऑप्रेशन के बीच सुरक्षा बलो की जान चली गई विज़पूर में नक्सिलियो और सुरक्षा बलो में मुठभेर हुई जिसमें 22 जवान शहीद हुए और 30 से ज़ाधा घायल है इन में से करीब एक दर्जिन जवानों की हालत काफी गंभीर है इसको लेकर कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहूल गांधी ने भी ट्विटर के जरिये सरकार पर तीखा हमला किया है ऐसे में अब राहूल गांधी के बयान को लेकर सियास्ट शुरू हो गई है बीजेपी के राश्टी प्रिवक्ता और बिहार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसेन ने भी राहूल पर हमला बोला है शाहनवाज हुसेन ने कहा कि नकसलियों से लड़ाई जारी है लेकिन राहूल गांधी जवानों की शहादत पर भी सियासत कर रहे हैं जो की दुर्भाग ये पून है राहूल गांधी जिस तरह की भाशा बोल ले है वो दुर्भाग पून है इस तरह घटना पर CRPF के जवान और जवान शहीद हुए है किस तरह की वो राजनीत कर रहे हैं, क्या जवानों पर भी इस तरह की सियासत करेंगे, दुर्भाग पूर्ण है, देश के अंदर उनके इस बयान से लोग नाराज हैं, नकसली से लड़ाई जारी है, मजबूती से लड़ाई होगी, नकसल को समाप्त किया जाएगा, लेकिन इ बता दे, राहूल गांधी ने ट्वीट कर पूछा था कि, हमारे जवान तोपो के लिए कोई चारा नहीं है, अब उन्हें चाहे, तब शहीद होने के लिए भेज दिया जाए साथ ये ख़वर शेयर करते हुए लिखा कि, अगर कोई खूफिया असफलता नहीं थी, तो एक जवान के बदले एक नकसले का मारा जाना, ये बताता है कि ये खराब तरीके से डिजाइन किया गया ओपरेशन था, जिसे अन्जाम भी उतने ही बेकार ढ़ंग से किया गया थ Newsdesk झाल